अब हम चर्चा करेंगे ऊर्जा के परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत पे। दोनों में एक अंतर है। ऊर्जा के जो परंपरागत स्रोत हैं, जैसे आपका कोयला है, प्राकृतिक गैस है, पेट्रोलियम की हम बात करें तो ये सभी सीमित रूप में है, सीमित संसाधन हैं और साथ ही साथ आप पर्यावरण के लिए प्रदूषणकारी भी हैं। वहीं जब हम गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत की बात करते हैं तो ये असीमित संसाधन है। असीमित कैसे? जैसे हमारा सूर्य का प्रकाश असीमित है, वो हाँ, चलने वाली जो पवन है, चाहे हम किसी भी प्रकार की पवन की बात करें, चाहे व्यापारिक पवन की बात करें, मौसमी पवनों की बात करें, पछुआ हवाओं की बात करें, सभी असीमित है। मतलब जब तक सृष्टि है तब तक ये अनवरत रूप से चलती रहेगी। आ, तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, ये सब जो ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं, ये असीमित मात्रा में हमारे पास उपलब्ध हैं और साथ ही साथ इनके प्रयोग से पर्यावरण को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कोयले के संबंध में। ऊर्जा का जो परंपरागत स्रोत है कोयला। अब हम देखते हैं ऊर्जा के परंपरागत दूसरा जो हमारा स्रोत है वो है आपका प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस जो है वो एक महत्वपूर्ण ईंधन है और आज के समय में हम बात करें तो इसका उपयोग बढ़ता जा रहा है लगातार और विभिन्न उद्योगों में ये एक चालक शक्ति के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। घरों में घरेलू ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो प्राकृतिक गैस की इसके महत्व को देखते हुए gas authority of India limited, GAIL जिसे हम कहते हैं, इसकी स्थापना की गई और इसकी स्थापना 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में की गई है। आ, हम जब पेट्रोलियम की बात कर रहे थे तो हमने देखा था कि पेट्रोलियम को हम आ, खनन कार्य के द्वारा, ये एक जीवाश्म ईंधन था, तो जिस भी स्थान पर पेट्रोलियम प्राप्त किया जाता है वहीं पर से आपको प्राकृतिक गैस की भी प्राप्ति होती है और पेट्रोलियम के निकालने के पहले प्राकृतिक गैस जो है वो वहाँ पर उपलब्ध होता है, क्योंकि पेट्रोलियम की अपेक्षा प्राकृतिक गैस जो है वो हल्का होता है, इसलिए पाइपलाइन में भी या जहाँ से भी हम निकाल रहे हैं तो पेट्रोलियम के पहले वहाँ पर प्राकृतिक गैस जो है उपलब्ध होता है।
हम भारत में देखें तो जो तमिलनाडु है, तमिलनाडु का रामनाथपुरम जो जिला है, वहाँ पर प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार होने के संकेत मिले हैं। तो जब ये यहाँ पर खनन कार्य या प्राकृतिक गैस को निकालने का कार्य उसका जो यूज़ है वो अच्छी तरह से होने लगेगा तो फिर हमें बहुत बड़ी मात्रा में प्राकृतिक गैस जो है वो उपलब्ध हो जाएगा और हम अपने देश में इसकी कमी को बहुत हद तक कम कर पाएंगे। अब हम नेक्स्ट देखते हैं नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा जो है वो वर्तमान समय में हम कोयला देख रहे हैं, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस, तो इसकी सीमित मात्रा को देखते हुए नाभिकीय ऊर्जा जो है वो एक महत्वपूर्ण संसाधन के रूप में या हम कहें कि ऊर्जा संसाधन के रूप में हमारे सामने उभर कर आया है। इसे हम परमाणु विद्युत या फिर नाभिकीय ऊर्जा दोनों नाम से जानते हैं। हम अपने भारत में देखें तो इसकी शुरुआत या इसकी खोज कहा जाए तो ये डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के द्वारा किया गया है। और ये किससे प्राप्त किया जाता है, नाभिकीय ऊर्जा या परमाणु विद्युत जो है, तो ये आपके यूरो यूरेनियम है, थोरियम है या जिरकोनियम। और ऐसे ही जो रेडियोधर्मी तत्व, अन्य रेडियोधर्मी तत्व की हम बात करें तो जब इन रेडियोधर्मी तत्वों में विखंडन होता है तो इनके विखंडन से नाभिकीय ऊर्जा या ऊर्जा की जो प्राप्ति है वो होती है। अब हम देखते हैं कि 25 लाख किलोग्राम कोयले को जलाकर जितनी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त की जाती है उतनी ही ऊर्जा जो है वो सिर्फ आपके एक किलोग्राम नाभिकीय ऊर्जा से उत्पन्न की जा सकती है। तो जब एक किलो नाभिकीय ऊर्जा से हमारा काम चल जा रहा है तो हम 25 किलो 25 लाख किलोग्राम कोयले को क्यों वेस्ट करें? हम क्यों ना एक किलो नाभिकीय ऊर्जा से ही काम चला लें। अब हम देखते हैं, जैसे यूरेनियम की हमने बात की थी, यूरेनियम भी एक रेडियोधर्मी तत्व है और जब इनका इसका विखंडन होता है तो इससे ऊर्जा जो है वो उत्पन्न होती है। तो ये आपके प्रमुख रूप से हम देखेंगे तो झारखंड के सिंहभूम और जादूगुड़ा में इसका खनन कार्य जो है वो यूरेनियम का किया जाता है, वहाँ यूरेनियम की प्राप्ति होती है। अब हम राजस्थान में बात करेंगे तो राजस्थान के अलवर, झुंझुनू और उदयपुर में यूरेनियम की प्राप्ति होती है या यूरेनियम के भंडार मिले हैं। हिमाचल प्रदेश में हम देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश का कुल्लू में हमें यूरेनियम के भंडार मिलते हैं। महाराष्ट्र में आपका भंडारा है। अब हम बात करते हैं हमारे भारत में नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में परमाणु ऊर्जा आयोग का जो है गठन किया गया और आयोग की स्थापना जो है वो आपके 1948 में की गई 1948 में। और यहाँ पर जो संस्थान इसके माध्यम से स्थापित किया गया, जिसका नाम है आपका ट्रांबे परमाणु ऊर्जा संस्थान, ये आपका 1954 उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया है। अब इसका नाम, अब इसका नाम जो है वो बदलकर अब डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, जिन्होंने हमारे भारत में नाभिकीय ऊर्जा का की खोज की थी, इनके नाम पर ही अब इसका नाम बदलकर भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है वो रखा गया है। और ये नाम परिवर्तन किया गया 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में। अब हम देख लेते हैं नाभिकीय ऊर्जा की जो परियोजनाएँ भारत में संचालित हैं तो वो कौन-कौन से हैं और किन-किन स्थानों पर ये स्थापित किए गए हैं। हम देखते हैं तारापुर, महाराष्ट्र। तारापुर जो है अनुसंधान केंद्र आपका महाराष्ट्र में संचालित है ये परियोजना। हाँ, इसके बाद रावत भाटा जो है ये आपके राजस्थान में है, राजस्थान में रावत भाटा परियोजना संचालित है। कलपक्कम जो है ये तमिलनाडु में संचालित की जा रही है और नरोरा परियोजना जो है ये आपके उत्तर प्रदेश में संचालित की जा रही है। तो ये आपके प्रमुख परमाणु या हम कहें परमाणु विद्युत या नाभिकीय ऊर्जा की प्रमुख परियोजनाएँ हैं जो अलग-अलग राज्यों में संचालित की जा रही हैं। वर्तमान समय में हम कोयले की सीमित मात्रा या सीमित मात्रा में उपलब्धता को देखते हुए नाभिकीय ऊर्जा जो है ये हमारे सामने एक बहुत हम बेहतर विकल्प कह सकते हैं, जिसमें हालाँकि ये कीमती तो होती होती है, लेकिन इसकी बहुत कम मात्रा से हम अधिक ऊर्जा जो है वो उत्पन्न कर सकते हैं। तो हमें अभी इसे इसमें और अधिक जो है इसे अधिक बेहतर तरीके से विकसित करने के लिए इसकी खोज की जानी चाहिए और इसके कोयला, कोयले के बेहतर विकल्प के रूप में हमें इसे प्रयोग किया जाना चाहिए। जैसे हमने देखा था यूरेनियम जो है या जिरकोनियम, इन ये सब जो है ये रेडियोधर्मी तत्व थे। तो हमने अभी बात की थी यूरेनियम जो है ये आपका किन किन राज्यों में मिलता है। वहीं जब हम जिरकोनियम की बात करेंगे तो जिरकोनियम में केरल जो है वो सबसे आगे है और यहाँ लगभग पाँच टन जिरकोनियम के भंडार मिलते हैं।
अब आ, हम थोरियम को देख लेते हैं तो थोरियम आपका मोनोजाइट और इल्मेनाइट, ये दोनों जो हैं अयस्क हैं थोरियम के। मोनी मोनोजाइट और इल्मेनाइट अयस्क से हम थोरियम जो है प्राप्त करते हैं और ये भी हमें केरल के तटीय क्षेत्रों में बहुत अधिक मात्रा में उपलब्ध मिलते हैं। तो ये हो गई नाभिकीय ऊर्जा की बात। अब ये तो हो गई बात आपके ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों की। अब हम ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत हैं उनके विषय में चर्चा करते हैं, जिसमें हम देखते हैं पहला है आपका सौर ऊर्जा। सूर्य से प्राप्त होने वाली जो ऊर्जा है ये हमें एकदम फ्री मिल रही है और जब तक हमने कहा कि ये प्रकृति है तब तक ये ऊर्जा हमें अनवरत रूप से प्राप्त होती रहेगी। तो ये हमारे ऊर्जा के लिए एक बहुत अच्छा विकल्प है अगर हम इसे और अच्छी तरह से विकसित कर पाएँ तो। सौर ऊर्जा जो है वो आपके फोटोवोल्टिक सेलों से सूर्य की जो किरणें होती हैं, सूर्य से जो आने वाली किरणें हैं, उनको ऊर्जा में परिवर्तित करके किया जा सकता है या किया जाता है। अब ये जो फोटो वोल्टिक शैलें होती हैं उनमें एक तो हम सूर्य से आने वाली किरणों को ऊर्जा के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं और दूसरा है आपका जो सौर तापीय सिस्टम लगाया जाता है, इससे भी हम सौर ऊर्जा को प्राप्त कर सकते हैं और इनसे हम पानी आ, पानी गर्म कर सकते हैं, भोजन पकाने के लिए इसका उपयोग जो है वो किया जा सकता है। ये सौर ऊर्जा जो है ये हमारे पर्यावरण के अनुकूल है, इससे किसी भी प्रकार का पर्यावरण प्रदूषण नहीं होता और साथ ही साथ एक बार जब हम इसे लगाते हैं इस संयंत्र को तभी हमें ये खर्च आता है और उसके बाद ये बहुत कम खर्च में आ, हम इसे प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही साथ इसे बनाने में, इसके निर्माण में भी बहुत आसानी होती है। अब इसके विकास की संभावना वाले जो क्षेत्र हैं, सौर ऊर्जा का हम भारत के किन-किन क्षेत्रों में अधिक विकास कर सकते हैं, तो हम देखते हैं हमारा राजस्थान, जहाँ पर जो पश्चिमी क्षेत्र है, चूँकि ये मरुस्थलीय भाग है, बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, तो हमारा हम भारत के पश्चिमी हिस्से की जब बात करेंगे और विशेषकर राजस्थान और गुजरात, तो यहाँ पर सौर ऊर्जा के विकास की बहुत अधिक संभावनाएं हैं। ये हो गया सौर ऊर्जा। अब हम देखते हैं पवन ऊर्जा।
जो पवन या हम कह सकते हैं कि जो हवा गति करती है तो उसे पवन कह रहे हैं और चलती पवन से या उसकी गतिज ऊर्जा से हम ऊर्जा जो है उत्पन्न कर सकते हैं। तो पवन ऊर्जा हम सीधे से यही कहेंगे कि जो पवन की गतिज ऊर्जा है उसे हम पवन ऊर्जा कहते हैं। जब पवन चलती है तो उस क्षेत्र में जहाँ पर बहुत तीव्र गति से हवाएँ चलती हैं तो वहाँ पर उन क्षेत्रों में टरबाइन लगाकर या टरबाइन के द्वारा विद्युत ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा में हम उसे पवन ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं। क्या लाभ होते हैं ये भी बिल्कुल हमने पहले भी बात की थी कि जितने भी ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं, हम किसी भी स्रोत की बात कर लें तो ये पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, पर्यावरण के अनुकूल हैं और साथ ही साथ असीमित मात्रा में हमें उपलब्ध हैं। ये सीमित मात्रा नहीं है, जब तक पृथ्वी है तब तक हमें पवन ऊर्जा भी प्राप्त होती रहेगी। फिर चाहे हम बात कर लें कि हम पछुआ हवाओं से, उसकी गतिज ऊर्जा से पवन ऊर्जा उत्पन्न कर रहे हैं, या फिर हम किसी भी स्थानीय हवाओं की बात कर लें, मौसमी हवाओं की बात कर लें, तो सभी से हम पवन ऊर्जा जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। अब इसके अनुकूल परिस्थितियां कौन-कौन सी हैं यदि हम भारत में देखें तो वही आपका राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र, साथ ही साथ कर्नाटक में इसके विकास की बहुत अधिक संभावनाएं हैं, या हम देखें कि उसके अनुकूल जो है वो परिस्थितियां यहाँ पर बनती हैं जहाँ पर हम पवन ऊर्जा को बहुत अधिक विकसित कर सकते हैं। अब इसके बाद है आपका नेक्स्ट ज्वारीय तरंग या ज्वारी और तरंग ऊर्जा या ज्वारीय ऊर्जा। महासागरों में जो ऊंची ऊंची महासागरीय लहरें उठती हैं और विशेषकर जो ज्वारीय लहरें होती हैं, जब उच्च ज्वार आता है तो उस स्थिति में हम उन लहरों के द्वारा ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं, ऊर्जा उत्पन्न कर सकते हैं। महासागरीय धाराओं में हमने कहा कि महासागरीय धाराओं से भी जो हम ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं ज्वारीय ऊर्जा के रूप में, ये भी हमारा असीमित संसाधन है, क्योंकि महासागरों में जल जो है वो असीमित है। हमारा पूरा हमने बात की थी कि 71% जो है ये हमें जल जो है हमारी पृथ्वी में उपलब्ध है। भारत का जो पश्चिमी तट है, हम फिर से बात करेंगे, भारत के पश्चिमी तट में ज्वारी तरंगें उत्पन्न होती हैं और संभावनाएं हैं, लेकिन इसको यहाँ पर संभावना अधिक बन रही है कि हम यहाँ पर इस क्षेत्र से अधिक से अधिक मात्रा में ऊर्जा जो है ज्वारी ऊर्जा उत्पन्न कर सकते हैं, लेकिन हमारे भारत में अभी इसका बहुत अधिक विकास नहीं हुआ है।
इसके बाद आता है आपका नेक्स्ट भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा जो है ये हमने, हम सभी ने देखा है कि हमारी पृथ्वी के आंतरिक भाग में, कोर वाले हिस्से में या हम अपने क्रस्ट के नीचे चले जाएँ तो वहाँ पर बहुत अधिक जो है तापमान उसका बहुत अधिक है और बहुत अधिक तापमान होने के हमारे प्रमाण उससे मिलते हैं कि जब भी आ, कोई ज्वालामुखी विस्फोट होता है तो उससे बहुत अधिक तापमान वाला मैग्मा जो है बाहर निकलता है। तो आ, आ, पृथ्वी के आंतरिक भाग से जो मैग्मा निकलता है उसके साथ ही साथ उस मैग्मा के साथ उष्मा की मात्रा भी आ, बाहर आती है, जिसे आ, ये जो उष्मा निकलती है इससे हम बहुत आसानी से विद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं। और इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि जो गीज़र होते हैं, गीज़र वाले कूप जो होते हैं, जहाँ पर जो गर्म जल के स्रोत होते हैं, जहाँ से पृथ्वी के भूगर्भ से गर्म जल जो है वो लगातार धरातल की तरफ आता है, इससे ये जो गर्म पानी निकलता है उससे भी हम ताप ऊर्जा में परिवर्तित कर सकते हैं, या हम ये कहें कि इससे भी ताप ऊर्जा जो है उत्पन्न कर सकते हैं। भारत में जो भूतापीय ऊर्जा संयंत्र है ये आपका मनोकरण या हम इसे मणिकर्ण कहते हैं, हिमाचल प्रदेश का जो मणिकर्ण नामक स्थान है वहाँ पर स्थापित किया गया है। और सबसे पहले जब भूतापीय ऊर्जा उत्पन्न करने की हम बात करेंगे तो हम देखते हैं कि सन 1890 में सबसे पहले जो है यूएसए का आइडाहो प्रांत है, वहाँ पर बोइज़े शहर में भवनों को, वहाँ जो भवन थे, मकान थे, वहाँ पर ताप देने के लिए इस ऊर्जा का सबसे पहले प्रयोग किया गया है। हालाँकि हमारे भारत में भी अभी इसका बहुत अधिक विकास नहीं हो पाया है। आ, इसका और जहाँ पर भी हमें गर्म जल के स्रोत मिलते हैं या जो गीज़र वाले कूप हैं, इन सभी स्थानों से हम आ, हमारे पास बहुत अधिक संभावनाएँ हैं कि हम भूतापीय ऊर्जा उत्पन्न कर पाएँ। फिर अगला हम देखते हैं जैव ऊर्जा, या जिसे हम बायोमास एनर्जी कहते हैं। बायोमास एनर्जी या जैव ऊर्जा जो भी जैविक उत्पाद होते हैं, जैसे घर से निकलने वाला, उद्योगों से निकलने वाला जो कूड़ा कर, कूड़ा या कचरा हम कह सकते हैं, या जितने भी जो अपशिष्ट पदार्थ घरों से भी घरों से भी और उद्योगों से जो प्राप्त होते हैं उनसे जब हम ऊर्जा उत्पन्न करते हैं या उसे हम विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं तो उसे हम बायोमास एनर्जी या जैव ऊर्जा के नाम से जानते हैं। जैव ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने में, ताप ऊर्जा या घरों में खाना बनाने वाली गैस में भी परिवर्तित कर सकते हैं। नगर पालिका से जो कचरा निकलता है या नगर पालिका जो है वो कचरे से जैव ऊर्जा का संयंत्र लगाई हुई है, वो किस क्षेत्र में है? आपके नई दिल्ली के ओखला में जैव ऊर्जा संयंत्र की स्थापना की गई है। अब ये हमने देखा हमारे पास इतने बेहतर विकल्प हैं ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत के रूप में, जिसे यदि हम बहुत अच्छे से अपने देश में भी विकसित कर लें तो जो हमारे सीमित संसाधन है, सीमित ऊर्जा के जो संसाधन है जिसे हम परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कहते हैं, इन सभी का हमें बेहतर विकल्प मिल सकता है और वो भी हम अपने पर्यावरण को सुरक्षित और संरक्षित रखते हुए इन सभी का उपयोग कर सकते हैं। तो आ, ये शासन का उत्तरदायित्व है और हम सभी का भी उत्तरदायित्व है कि हम इसे बेहतर तरीके से इसका विकास करें और अपने आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए हम एक संपोषणीय विकास के रूप में, मतलब हमारे पास जो संसाधन हैं उनके एक विकल्प के रूप में उसे विकसित करें ताकि आने वाली पीढ़ी के लिए ये सभी जो संसाधन हैं वो बचे रहें।